Hi friends, welcome to my channel. मैं हूँ दीपाली और आप सबको वेलकम है मेरी ब्लॉगिंग चैनल में जिसका नाम है Dipali sunshine to sunset. अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि मैं बनना चाहती हूँ आप लोगों के फ्रेंड्स और मुझे आप लोग कमेंट्स कर सकते हो, आप लोग कमेंट्स के थ्रू मेरे साथ बात कर सकते हो, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। तो आज ना सुबह उठने के बाद मेरी मूड थोड़ा-सा बिखरा हुआ था, मुझे थोड़ा-सा अच्छा नहीं लग रहा था। बेसिकली मेरी जो माइग्रेन होता है ना, वही अटैक मुझे आया था माइग्रेन। और साथ ही में Diwali आ गया है तो घर की साफ़-सफाई करना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इस टाइम साफ़-सफाई करते ही है सारे लोग, तो वही करना है। और साथ ही में हेडेक भी चल रहा था, तो थोड़ा-सा मूड आज डाउन है, मगर फिर भी क्या ही कर सकते हैं, आ गया है फेस्टिवल तो काम करना ही पड़ेगा और कोई टाइम भी नहीं मिलता है। अ, ये टाइम में अभियो गया था स्कूल, अभियान सो रहा था, तो पापा भी मुझे हेल्प करने के लिए यहाँ पे आ गए थे। तो देखिए मैंने डोर के ऊपर ना ये एक राम लक्ष्मण और ये जो स्वस्तिक वाला एक है ना, तो मैंने डोर के ऊपर लगा दिया था और साथ ही में ये वाला लाइट भी मैंने लगा दिया था। पापा थोड़ा सा हेल्प किए थे। फाइनली देखिए ये जो मेन डोर का कनेक्शन है वो भी हो गया है यहाँ पे, और पापा ने भी मुझे बहुत मदद की। पता है फ्रेंड्स, मेरे पापा ना आजकल कैसे हो गया है, अभी भी मुझे लेके बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। कभी भी मैं अ, कुछ लैडर में उठना चाहती हूँ या फिर ऐसा कुछ काम करना चाहती हूँ तो फिर पापा करने नहीं देते हैं। और पापा बहुत ही मुझे लेके पॉजिटिव है, बोलते हैं कि तू गिर जाएगा, जबकि उनका भी एज हो गया है। सेम चीज़ मैं भी उनके साथ ही बोलती हूँ, मगर फिर भी वो करने नहीं देते और पापा गुस्सा करते हैं। तो अ, मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, आप लोगों के साथ कैसा होता है पता नहीं। तो इस बार ना मैं आ गई हूँ बालकनी में, तो बालकनी को भी क्लीन करना पड़ा क्योंकि वही थोड़ा-थोड़ा डस्ट यहाँ पे भी था और यहाँ पे भी मैं लाइटिंग कर रही थी। और मुझे ना बालकनी में पूरा शटर है, तो इसलिए मुझे आ, कुछ ऐसा चीज़ चाहिए, ये ऐसा वाला हुक मैंने लेके आई थी। तो इसको ना सबसे पहले जहाँ पे लगाना है वो सरफेस को क्लीन करना होता है और उसके बाद इसको चिपक देना, तो ये बहुत ही इजीली लग जाता है। तो यहाँ पे बालकनी का डेकोरेशन चल ही रहा था मेरा, तो पापा भी यहाँ पे ही थे। तो इस बार थोड़ा-थोड़ा मैं क्या करती हूँ कि यूजुअली लास्ट ईयर का बहुत सारा लाइट है और उसके साथ हर साल थोड़ा-थोड़ा करके लाइट भी लेके आती हूँ, तो फिर एडजस्ट हो जाता है, क्योंकि ये वाला लाइट तो हर साल ख़राब होता है। और ये देखिए पापा मुझे लाइट खोलने में मदद कर रहे थे और साथ ही में यहाँ पे अभियान भी आ गया है, तो वो भी मुझे मदद करने के लिए आ ही गया है।
सो फ्रेंड्स फाइनली जो भी लाइटिंग था मैंने ऑलमोस्ट लगा दिया है। ये देखिए पीछे पूरा एकदम लगा दिया है।
तो लाइटिंग तो हो गया है, मगर इसका कनेक्शन अभी तक हुआ नहीं है। तो कनेक्शन के लिए वेट करना पड़ेगा। तो अभी तो बहुत टाइम हो गया है, अभी नहाना है, उसके बाद लंच वंच करके अवयोग को भी पिकअप करना है। तो आज के लिए बस इतना ही हो पाया है। तो फिर से करेंगे उसको, शाम हो जाएगा वो करते करते। ठीक है, चलो एटलीस्ट फिक्स तो हो गया है।
जैसे कि मैं आप लोगों को बता रही थी कि मैं ऊपर का जो लाइट है ना वो लास्ट टाइम ही लेके आई थी, वो लास्ट ईयर का है। और नीचे का जो ये वाइट वाइट कलर का लाइट आप लोगों को दिख रहा है ये ना इस बार मैं लेके आई हूँ। तो ये भी यहाँ पे ही लगा दिया है। इस बार ना कुछ डिज़ाइन दिमाग से नहीं आ रहा था तो मैंने ऐसे ही रफली यहाँ पे लगा दिया है। और साथ ही में देखते हैं कनेक्शन कैसे करना है कि थोड़ा सा कनेक्शन करना मुश्किल है, बहुत ज़्यादा वेयर वेयर चाहिए होता है यहाँ पे। तो अभी ना ये सब करते करते ये देखिए अभी शाम के टाइमिंग में कितना अच्छा लग रहा है डोर एकदम लाइटिंग, ये फिक्स लाइट है, ये कुछ ब्लिंक नहीं करता है, कुछ भी नहीं होता है। तो यहाँ पे डोर का लाइट मैंने ऑन कर दिया है, मगर बालकनी, चलिए बालकनी में तो यहाँ पे ना बालकनी का कनेक्शन अभी तक चल रहा है। पता है फ्रेंड्स चार पाँच एक्सटेंशन कॉर्ड लगा था इसको बालकनी में कनेक्शन करने के लिए, और कभी ये हो रहा था तो कभी वो वाला लाइट नहीं जल रहा था, तो ऐसा हो ही रहा था। और मेरे से ना फ्रैंकली स्पीकिंग कभी भी जब भी मैं लाइट लगाती हूँ ना हमेशा मुझे मतलब शौक तो लगता ही है इलेक्ट्रिक का। और सच में मैं डर रही थी मगर इस बार भी ऐसा ही हुआ, फर्स्ट मुझे ही लगा, तो मुझे हर बार लगता है, ये एकदम कंपलसरी है, आ, कुछ नहीं कर सकती। तो यहाँ पे ये सब कर रही थी, तो यहाँ पे देखिए एक साइड का लाइट तो मैंने ऑन कर दिया है मगर दूसरे साइड का लाइट नहीं जल रहा था। तो मुझे लगता है कि मेरे हस्बैंड को हेल्प करना पड़ेगा, तो मेरे से नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी ये लाइट करते करते मुझे शौक लगा था। तो इसके बाद मैं बहुत ये ज़बरदस्ती करके बोल रहे थे कि तुम करो, मुझे थोड़ा सा हेल्प करो, मेरे से नहीं हो रहा है। तो वही तो हम लोग वही कोशिश कर रहे थे, एक दो तीन चार ऐसे करते करते कितना सारा एक्सटेंशन कॉर्ड के साथ पूरा कनेक्शन करना पड़ा। तो फाइनली ये जल गया था तो दूसरा नहीं जल रहा था, तो ऐसा हो ही रहा था। और ऊपर से ना यहाँ पे अभियान भी घूम रहा था, तो मैंने पापा को बताया कि अभियान को लेके जाओ, थोड़ा सा मुश्किल है, नहीं तो फिर नहीं तो नहीं कर पाएंगे। तो फाइनली ना ये सब करते करते इधर उधर इधर उधर करते करते फाइनली कनेक्शन हो गया था। तो इस बार Diwali के लिए लाइट का जो डेकोरेशन है वो फाइनली बन के तैयार हो गया था। बहुत मैंने लेट कर दिया है। लास्ट टाइम ना मैं यूजुअली मैं तीन चार दिन पहले से ही करती हूँ, मगर इस बार थोड़ा सा लेट हो गया है। तो चलिए आप लोगों को दिखा देते हैं कि लाइट का कनेक्शन होने के बाद कैसा लग रहा है। एकदम बालकनी इट्स लुकिंग ब्यूटीफुल, बहुत ज़्यादा लाइट है, बहुत कुछ है। और यहाँ पे ना सबसे अ, मतलब सबसे अच्छे जो बोल सकते हैं बालकनी में अ, जो एक्सप्लेन कर सकता है वो है अभियान। तो चलिए फिर अभियान को लेके आते हैं और देखते हैं कि अभियान का रिएक्शन कैसा है।
बता
तो फाइनली देखा फ्रेंड अभियान का रिएक्शन कैसा था, वाओ रिएक्शन था। तो आज के लिए फ्रेंड्स यहीं तक था। Bye bye, take care, have a nice day. चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय।